थेलो गाइस तो इस वीडियो में आप लोगों को स्वागत करता हूँ पिछली वीडियो हमने adjective के सभी रूपों को clear किया था कि ये कितने परकार के होते हैं उनका use किस परकार से किया जाता है अगर आप लोगों नहीं देखी वो वीडियो तो description में मैं link दे दूँगा आप लो देखे सबसे पहले quantity वाले आडियाक्टिव मतलब मात्रा, abundant, प्रचूर या भरपूर empty, खाली जो की एकदम खतम हो few, कुच या कम कह सकते हैं full, पूर्ण या पूरा light, हलका many, अनेक या कई heavy, भारी sparse, viral, या कुच या कम अब sound वाले आडियाक्टिव देखिए deafening, गगन भेदी मतलब जो ऐसी आवाज जो सुने ना जा सके काफी तेज हो loud, जोर से या हला गुला वाली आवाज noisy, सोर या हला गुला वाली आवाज quiet, मतलब चुप चाप या सान्त आवाज melodic, मधूर आवाज screeching, रोते हुए या चीखने चिलाने वाली आवाज thundering, गर्जनदार आवाज जो गरच्ती हुई निकले voiceless, moan, सांती वाली आवाज whispering, धीरे धीरे बोलना मतलब धीरे आवाज अब दीके touch या टेश्ट को fresh, मतलब ताजा greasy, मतलब चिकनी bitter, मतलब कड़वा delicious, मतलब स्वादेश्ट hot, गरम, icy, थंडा juicy, रसीला loose, धीला melted, पिगला हुआ nutritious, पूष्टिक, क्रिकली, काटेदार रैनी, बरसाती rotten, सडी गली या सडा गला salty, नमकीन sticky, चिपचिपा strong, बल्वान sweet, मीठा या मिठाई ठीक है, मीठा होता है ये जो एक नावन है, इसलिए यहां पर मिठाई भी है, ठीक है tart, मतलब तीखा taste less, फीका yummy, स्वादेश्ट silky, रेस्मी soft, मुलायम अब देखिए appearance, मतलब उपस्तिती किस परकार की होती है, एडियक्तिवे adorable, अराध्य alert, चेतावनी beautiful, खुबसूरत blonde, गोरा या सुंदर bloody, खूनी या लहुलुहान blessing, ललित bright, उज्वल clean, स्वाच्छ या साफ cloudy, धुन्दला या बादलो से घिरा हुआ colorful, रंगीन crowded, जो की एक एडियक्तिव है, भीड cute, प्यारा crowd भी कह सकते हैं, crowd ठीक है, crowd भी एडियक्तिव है dark, अंधिरा dull, नीरस या उबावू fancy, कलपना या आने वाली जो भविस्य की चीज़े हैं वो fancy जो हम पहनाओं में यूज़ करते हैं filthy, गंदा glamorous, आकरसक gleaming, चमचमाती या चमचमाता light, रॉस्नी misty, धुंदला muddy, मैला या कीचडवरा plain, समतल या सादा quaint, विचित्र saini, चमचदार strange, अजीब अब देखे, feel bad, जब बुरा लगता है afraid, डरा हुआ angry, गुस्सा annoyed, नाराज anxious, चिंतित, उत्सुक या बेचैन anxious, ठीक है? इसका उच्चारण है arrogant, अभिमानी या घमंडी ashamed, सर्मिंदा या लज्जित awful, भयंकर या डरावना bad, खराब bored, उबावू confused, परेशान या उल्जन भरा creepy, खौफनाक या डरावना cruel, निर्दाई dangerous, खतरनाक defeated, हारा हुआ depressed, उदास disgusted, घ्रणा करने वाला disturbed, व्याकुल envious, इर्षिया envious, ठीक है, envious इर्षिया evil, बुराई fierce, भयंकर foolish, बेवकूफ pretend, डरा हुआ helpless, मजबूर homeless, बेघर hungry, भूखा heart, चोट ill, बीमार jealous, इर्षिया lonely, अकेला mysterious, रहस्मय naughty, नटखट nervous, बेचैन scary, डरावना selfish, स्वार्थी sour, पीड़ा दायक tense, तनाव terrible, भयानक thoughtless, विचारहीन tired, ठका हुआ troubled, परेशान upset, परेशान uptight तनाव ग्रस्त wicked, सैतान अब दे के feel good agreeable sehmat brave, बहादूर charming, आकर्शक cheerful, आनंद दायक comfortable, आराम दायक cooperative co-operative sahयोगी courageous sahasik delightful आनंदमय eager, उत्सुक elated उत्तेजित enchanting karamati enthusiastic उत्साही excited उत्साही fair उचित faithful वफादार fantastic सांदार fine, ठीक या बढ़िया friendly, uncool या दोस्ताना अंदाज funny, मजेदार gentle सज्जनता या सज्जन glorious गौरफसादी good, अच्छा happy, खुस healthy, स्वस्त helpful, उपयोगी jolly, खुसनुमा joyous, आनंदित kind, दयालुया महरबान lively, जीवन्त lovely, सुन्दर obedient आज्यकारी perfect, उत्तम pleasant, सुहाना या सुहानी proud, गर्व victorious विजयी wonderful, आश्चर्य जनक अब देखिए condition, मतलब इस्तिथी alive, जिंदा brainy, समझदार busy, व्यास्त careful, सावधान cautious, सतर्क cautious कहते हैं, ठीक है सतर्क clever, चतूर worried, चिंतित crazy, पागल curious, जिज्यासू dad marahuayamrat different, भिन्द difficult, कथिन doubtful, संदिग्द easy, आसान famous, पर्षिद helpful, उपयोगी helpless, मजबूर important, जरूरी impossible, असंभव innocent, मासूम modern, आधूनिक open, खुला outstanding, बकाया poor, गरीब powerful, सक्ति puzzled, फसा हुआ real, असली rich, धनी right, सही c, सर्मीला sleepy, निद्रालू stupid, बेवकूफ temp, पालतू wrong, गलत तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करता हूँ, यह list आपको बहुत अच्छी लगी होगी और आप लोगोंने वीडियो को enjoy किया होगा आप लोगोंने बहुत को सीखा होगा इस वीडियो को अगर आप दुबारा भी सुनेंगे तो कोई आपत्ती नहीं है आप लोग समझेंगे ही ठीक है आप लोग जब repeat करेंगे तो आप लोग अपने समझ से सोचेंगे word को और उसका हिंदी मतलब आपको समझना आएगा तो thanks for watching take care, bye